जनरली मैं कहीं आना जाना बहुत कम पसंद करता हूँ लेकिन अभी हाल ही में मैं एक मेले में गया तो वहाँ पर मुझे एक जबरदस्त बिस्स के बारे में बता चला अब मैं पहले ही बता दूँ कि आपको कहीं मेले में जाकर के कुछ कोई सामान बेचना नहीं है नहीं आपको वहाँ मेले में प्रेजेंट रहना है आप अपने घर पर ही रहेंगे सिर्फ 10,000 रुपे लगा कर आप इसे शुरू करेंगे और आपको कहीं भी इसे बेचने वगरा नहीं जाना है सच कहूं तो इसमें आपको कुछ करना ही नहीं है वहीं अगर कमाई की बात करूं तो कम से कम लाख रुपे आप महीने के बड़े आराम से कमाएंगे और मैक्सिमम की तो कोई लिमिट ही नहीं है आप माल मंगवा लेंगे और आपका माल आपके घर से ही उठा लिया जाएगा अब आप ये सोच रहे हों कि मैं किसी ऑनलाइन काम के बारे में बता रहा हूँ कोई ऑनलाइन काम स्टार्ट करने को तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मुझे पता है कि ऑनलाइन वाला काम स्टार्ट करना तो इजी है लेकिन उसमें orders मिल पाना बहुत ही मुश्किल काम है ये काम बहुत ही practical है और इसे अभी बहुत कम लोग कर रहे हैं ऐसे में ये unique तो है ही और कई मायनों में ये काम बहुत खास है जिस पर हम आगे बात करेंगे और कमाई तो मैंने आपको बता ही दिया कि जबरदस्त है इसलिए अगर आपने अब तक अपना कोई business या काम नहीं शुरू किया है और एक ऐसे काम की तलाश में हैं जिसमें ज़्यादा दोड़ भागना हो बहुत सुकून से आपका काम चलता रहे तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा हो सकता है इसी से आपकी किसमत बदलने वाली हो तो आईए अब जान लेते हैं कि क्या है हमारा आज का ये business idea देखिए एक बहुती serious चीज़ आप ये वीडियो रोक करके पहले comment section में चले जाएए और comments को देख लिजे कि कैसे comments हैं तभी आप आगे की वीडियो देखिए क्योंकि आज के समय में इनसान के लिए उसका समय ही सबसे अनमोल है अगर आप इस वीडियो में 2-4-6 मिनट दे रहे हैं तो आपको उसकी value भी मिलनी चाहिए और आप ये कैसे decide कर पाएंगे आप comments read कीजिए अच्छे comments होगे तो definitely ऐसा होगा कि हाँ वीडियो में सही चीज़ें बताई होंगी आइडिया लोगों को पसंद आया होगा अगर बुरे comments है तो आप वीडियो चोड़के चले जाईए और ये comments आएंगे कहां से obviously आप करेंगे देखें आप लोग वीडियो देखके चले जाते हैं और comment नहीं करते हैं वीडियो कैसी भी लगी हो idea कैसा भी लगा हो तो बाद में आप dislike करके भी जाईएगा लेकिन कम से कम मुझे पता चले कि हाँ आपके ideas कैसे लग रहे हैं बाद में आप भूल जाते हैं तो देखें सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमारा product क्या है देखें ये plastic का product है जो हर किसी के काम का है सबसे अची बात है कि इसमें कोई expiry date नहीं है कभी ये खराब ही नहीं होगा थंडी, गर्मी, बरसात आप पानी में डुबो कर रखिए फिर से आप दिला दूँ आपको इसे कहीं बेचने नहीं जाना है आपको अपने घर पे रहना है आपके घर से ही आपका माल उठता रहेगा और सबसे अची बात कि आपके इसे बहुत कम पैसों में 2-4-10,000 रूपयों में भी शुरू कर सकते हैं मैं standard 10,000 का investment ले के चलूँगा और उसी पे profit margin भी calculate करूँगा तो देखे ये हैं हमारे products कुछ इस तरह के artificial flowers अब हो सकता है इन्हें देख करके आपको थोड़ी tension होती हो कि इन्हें कहां बेशने जाएंगे तो मैं फिर से बता दूँ कि आगे की video में मैं सब कुछ बताने वाला हूँ कि आपको किस तरह से कोई दुकान नहीं खोलने है कहीं बेशने नहीं जाना है आपके घर से ही बिना किसी दुकान के ही ये निकलते हुए चले जाएंगे कहां से इन्हें लेना होगा कि ये बहुत सस्ते में पड़ें profit margin सब पर बात करेंगे देखिए ऐसे तो ये बहुत सारी varieties में आते हैं मैंने जनरल तीन varieties ली है देखिए एक ये सबसे छोटा जो कि बहुत छोटा है एक ये देखिए उससे थोड़ा बड़ा है बीच का है और एक इससे भी बड़ा आता है कुछ इस तरह से देखिए ये मैंने लिया हुआ है ये तो मैंने तीन जनरल varieties ली हैं जो जादा चलती हैं पहले इन्हें ध्यान से देख लीजिए कि ये फूल कितने प्यारे लगते हैं कोई भी इन्हें अपने घर पर टेबल पर वाल्स के कॉर्णर में इवन वाल्स पर इन्हें हैंग भी कर सकता है प्लेस बना करके रख भी सकता है डाइनिंग टेबल्स पर टीबी यूनिट्स के आसपास अपने बेड्स के सिराहनों पर अपनी आफिस में इवन कहीं भी रखेंगे तो कितने सुन्दर कितने प्यारे दिखेंगे ये कितने प्यारे हैं ये कभी ना खत्म होने वाले अगर गंदे हो गए हैं, आप इन्हें धो भी सकते हैं, इवेन आप इन पर पर्फियूम मार करके भी यूज़ कर सकते हैं, अच्छी खुश्बू भी आएगी, और आप चाहें तो इनके आसपास air freshener भी यूज़ कर सकते हैं, काफी देखने में बहुत ही सुन्दर लगते है अच्छे ये कितने प्यारे हैं, आपने ये देखी लिया, अब इनके costing की बात कर लेते हैं, देखिए सबसे नीचे इसमें अगर आप देखेंगे तो ये pots हैं, ये pots, ये 2, 3 या 5 रुपे में जब आप wholesale मिलेंगे, इससे जादा इसका price बिलकुल भी नहीं पड़ने वाला है बहुत ये अच्छे plastics नहीं होती हैं, तो आपको maximum 5 रुपे मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, 2-3 रुपे में बड़े आराम से मिल जाएंगे, उसके बाद अगर देखें तो इसमें देखिए, spot के अंदर आप देखेंगे, तो P.O.P. जो plaster of Paris होता है, या फिर wall putty भी यूज कर सकते हैं, तो कुछ इस तरह से ये मिट्टी नुमा डाला हुआ है, अगर इसकी costing की बात करें, तो ये बहुत ज़्यादा नहीं, 1-2 इंच तक डाला हुआ है, ये ज़्यादा स्यादा आपका 1-2 रुपे से ज़्यादा cost नहीं जाएगे, हम इसे भी 3 रुपे पकड़ ले इसे रहते हैं, लड़ी टाइप के एक-एक, तो उनको आपको लगाना होता है, अब अगर हम इन सब की costing करें, मतलब ये पूरी लड़ी और सही टहनियों की, चाहे इसकी हम या इसकी किसी की भी, तो ये बहुत मुश्किल से जादा से जादा 10-15 रुपे की पड़ेंगे, हम इसे भी maximum 20 तक ले लेंगे, इन्हें install करना भी देखे कितना आसान है, आप port लीजे, इसमें P.O.P. डालिए, वाल पुट्टी डालिए, जो भी, उसके बाद आप इन लड़ियों को इसकी टहनियों में लगा दीजे, और P.O.P. में इसको घुसेड दीजे, आप चाहेंगे तो यह आपको बने-बनाए भी मिल जाएंगे, अब इनकी अगर costing आप देखते हैं, तो जिस तरह से मैंने आपको बताया है, आप calculate कर लीजेगा, 15 से ले करके 25 रूपए से ज़्यादा नहीं जाने वाले, हम maximum लेकर calculate करने वाले हैं profit वगेरा, हम 25 लेकर calculate करेंगे, अब सोच करेंगे कैसे वो भी आपके घर से ही, देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ज्यादा tension वाले काम की जो आप सोचते हैं कि विकेगा कैसे, देखिए आपको करना क्या है, कि अपने आस पास के शुरू में मैं कह रहा हूँ, आप 10 लोगों को इकठा कर लिजे, ऐसे 10 ज्यादा कमाई कर सकते हैं, वो भी बहुत सुकून से अपना काम करके, देखिए आपको इन flowers का average में लिया है set और वो भी maximum लेके, आपको 25 रुपे में पढ़ रहे हैं, आप उनसे सिर्फ एक piece पर 10 रुपे का profit रखेंगे, यानि कि आप उनको 35 रुपे का देंगे, और वो इसको 70, 80, 100 रुपे तक में बेज पाएंगे, मतलब एक piece से उनका profit 40, 50 या 80 रुपे तक का भी हो सकता है, मैंने खुद इन तीन फूलों के लिए 200 रुपे पे की हैं, वो भी मोल तोल करने के बाद, मतलब यार काफी अच्छा खासा scope है, बहुत अच्छी कमाई इसमें वो कर पाएंगे, अगर हम उन लड़कों की भी profit को 40, 50, 80 रुपे ना जोड़कर, कम से कम सिर्फ 25 रुपे एक piece का जोड़ते हैं, और अगर एक दिन में वो कम से कम 40 पीस भी बेच लेते हैं, तो 1000 रुपे हो गए, यानि कि 30,000 महीने का, और ये कम से कम है, आप खुद समझ सकते है कि इसको 50, 70, 100 पीस भी निकालना कितना आसान है, मतलब ऐसे में वो लाखों रुपे भी महीने के कमा सकते हैं, अच्छा एक सवाल कि ये लोग इसे बेचेंगे कहां पर, देखे, अलग-अलग दिनों में, अलग-अलग बाजारों में, मेलों में जाकरके, अगर उनके पास नौखरी से बहुत अच्छा काम है, हर कोई लेता है, बहुत आराम से बिखता है, अच्छा ये तो हो गई उन लोगों की प्रॉफिट, अब बात कर लेते हैं कि आपकी इसमें कैसे और कितनी प्रॉफिट होनी है, देखे, जो मैंने स्टेंडर कहा था, कि मान लिजे, आप 10 हजार उपए लागत लगाते हैं शुरू में, तो पच्छीस रुपए के हिसाब से अगर आप शुरू में 400 पीसे समंगवाते हैं, और 10 बंदों को आपने सेट किया, और उनको 40-40 पीस देते हैं, तो एक बंदे से आपका एक पीस पर 10 रुपए के हिसाब से 400 रुपए और लोगों को अपने साथ जोडते जाए और कमाने की इसमें कोई लिमिट नहीं है, आप 4-5 लाख रुपए या 10 लाख तक भी इसमें कमा सकते हैं, तो आप जान लेते हैं कि आपको इन्हें लेना कहां से है, कहां से आपको यह मिलेंगे, देखिए पहला तरीका है आप इन नमबर वगरा डाल दीजे, जो की विल्कुल फ्री है, आपको कोई पैसे नहीं देने है, उसके बाद क्या करना है, आपको सर्च बार में जा करके सर्च करना है, प्लास्टिक आर्टिफिशिल फ्लावर्स, तो आपको धेर सारे सप्लायर्स के वहां पर आर्टिकल्स दिख जाएंगे, आप एक-एक आर्टिकल्स पर जाकरके उनके नमबर्स वगरा लेकरके खुद भी कॉल कर सकते हैं, इवेन आप सिर्फ सर्च कर लेंगे, और देखे का थोड़ी देर बाद आपके पास खुदी कॉल्स आने शुरू हो जाएंगे, आपको वाटसेप पर उनके ध बहेर सारे सप्लायर से बात करनी है, चाहे वहाँ खुद जाकर सर्च करके उनके आर्टिकल से उनका नमबर लेकरके, चाहे वह आपको खुद कॉल बैक करेंगे, उनसे बात करके या वाटसेप पर भेजेंगे, तो वहाँ से बात करके आपको ज्यादा से ज्यादा सप्लाय लाइटए लोगों से बात कीजिए डील्स को फाइनल कीजिए जो सबसे कम रेट में आपको दे रहा हो आपको और ज़्यादा सप्लायर्स की डिटेल चाहिए और ज़्यादा वेराइटीज देखनी हैं तो आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं आपको वहां भी धेर सारे सप्लायर्स और उनके के टालोग दिख जाएंगे तो भाई अभी तक अगर आप खाली बैठे हैं कुछ नहीं कर रहें तो मैं कहूंगा कि एक सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा शुब कामनाओं के साथ मिलते हैं गले वीडियो में धन्यवाद